Hello friend, welcome to study online channel. दोस्तों, मध्य प्रदेश सामान्य ज्ञान का पार्ट 24 लेकर आए हैं, जिसमें हम कवर करने वाले हैं भोपाल संभाग के अंतर्गत आने वाले भोपाल ज़िले को, और हम ये भी देखेंगे कि भोपाल संभाग के अंतर्गत कितने ज़िले आते हैं। दोस्तों, मध्य प्रदेश की सभी आगामी परीक्षा हेतु ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है। चलिए वीडियो के साथ बने रहिएगा, अंत तक वीडियो को पूरा देखिएगा, और जो भी दोस्त नए हैं चैनल पर, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को।
चलिए दोस्त, शुरू करते हैं वीडियो को। देखते हैं भोपाल संभाग के अंतर्गत कितने ज़िले आते हैं। तो भोपाल संभाग के अंतर्गत कुल पाँच ज़िले शामिल हैं। कौन कौन सा? भोपाल, सीहोर, विदिशा, रायसेन और राजगढ़। दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं भोपाल ज़िले को। वीडियो में अंत तक बने रहिएगा। जो भी दोस्त नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए देखते हैं भोपाल ज़िले के महत्वपूर्ण तथ्यों को।
चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं भोपाल जिला। भोपाल शहर को राजा भोज द्वारा बसाया गया था। इसका प्राचीन नाम भोजपाल था। दोस्तों, लगभग ग्यारहवीं शताब्दी में राजा भोज ने भोजपाल के नाम से इस शहर की स्थापना की थी और भोपाल में तालाब का निर्माण भी राजा भोज ने करवाया था और इन्हीं के नाम पर, राजा भोज के नाम पर भोपाल शहर का नाम भोजपाल पड़ा था। चलिए नेक्स्ट है, भोपाल शहर मध्य प्रदेश की राजधानी है। तो मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है दोस्तों, क्वेश्चन पूछा जाता है तो वह भोपाल है। और 1972 में भोपाल को ज़िले का दर्जा प्राप्त हुआ। पहले भोपाल सीहोर ज़िले की एक तहसील हुआ करती थी। दोस्तों, 1972 से पहले की बात करें हम तो भोपाल ज़िला जो है वो सीहोर की एक तहसील हुआ करती थी और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मध्य प्रदेश की राजधानी क्या है तो वह भोपाल है। अगर क्षेत्रफल की बात करते हैं तो भोपाल का क्षेत्रफल दो हज़ार सात सौ बहत्तर वर्ग किलोमीटर तक यहाँ का विस्तार है। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार भोपाल ज़िले की साक्षरता दर अस्सी दशमलव चार परसेंट है और यहाँ का लिंगानुपात एक हज़ार पुरुष पे 918 महिलाएं यहाँ शामिल हैं। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश का मंत्रालय वल्लभ भवन और विधानसभा इंदिरा गांधी विधानसभा, ये दोनों कहाँ है? भोपाल में स्थित है। दोस्तों, इंदिरा गांधी विधानसभा की स्थापना की बात करें तो वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में इसकी स्थापना की गई थी और इसका डिजाइन किसने दिया तो इसका वास्तुकार जो था वो चार्ल्स कोरिया था। इसका वास्तुकार कौन था तो चार्ल्स कोरिया, ध्यान में रखिएगा चार्ल्स कोरिया। चलिए नेक्स्ट है, प्रदेश का पहला एनर्जी पार्क भोपाल में स्थित है। दोस्तों, एनर्जी पार्क कहाँ पे है प्रदेश का पहला तो वह भोपाल में स्थित है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, प्रतिशत की दृष्टि से सबसे अधिक नगरीय जनसंख्या वाला जिला कौन सा है तो वह भोपाल जिला है। चलिए नेक्स्ट है, सबसे अधिक यूनिवर्सिटी भोपाल में स्थित है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
चलिए नेक्स्ट है, भोपाल में दो तहसीलें शामिल हैं, एक हुजूर और दूसरा बेरसिया। दोस्तों ध्यान में रखिएगा, हुजूर और बेरसिया जो है वो भोपाल की तहसीलें हैं। चलिए नेक्स्ट है, भोपाल शहर सात पहाड़ियों पर बसा हुआ है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। भोपाल शहर कितनी पहाड़ियों पर बसा हुआ है? तो सात पहाड़ियों पर बसा हुआ है, इसलिए इसे पहाड़ों और झीलों का शहर भी कहा जाता है। तो झीलों का शहर किसे कहा जाता है? भोपाल को। चलिए नेक्स्ट है, प्रदेश का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन सा है? तो वह भोपाल है। और कितना जन जनसंख्या घनत्व है? तो 855 प्रति वर्ग किलोमीटर। चलिए नेक्स्ट है, प्रदेश का पहला मॉडल ब्लड बैंक भोपाल के हमीदिया चिकित्सालय में स्थित है। दोस्तों यह देश का भी पहला है, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। प्रदेश का पहला मॉडल ब्लड बैंक भोपाल के हमीदिया चिकित्सालय में स्थित है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए नेक्स्ट है, भारतीय वन प्रबंधन संस्थान जो देश और एशिया का पहला संस्थान है वह भोपाल जिले में स्थित है। दोस्तों ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। भारतीय वन प्रबंधन संस्थान कहाँ है? तो वह भोपाल जिले में स्थित है। और दोस्तों यह देश और एशिया का पहला संस्थान है जो इस जिले में स्थित है। चलिए नेक्स्ट है, 31 अक्टूबर 1956 को मध्य प्रदेश का दूसरा आकाशवाणी केंद्र भोपाल जिले में ही स्थापित किया गया था। दोस्तों ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान में रखिएगा। 31 अक्टूबर 1956 को मध्य प्रदेश का दूसरा आकाशवाणी केंद्र कहाँ स्थापित किया गया था? तो वह भोपाल जिले में। चलिए नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विज्ञान एवं शिक्षा संस्थान भोपाल जिले में ही स्थित है। चलिए नेक्स्ट है, Indian Institute of Forest Management कहाँ है? यह भोपाल जिले में स्थित है। चलिए नेक्स्ट है, भारत भवन रविंद्र भवन भोपाल में स्थित है। दोस्तों भारत भवन रविंद्र भवन ये कहाँ है? भोपाल जिले में ही स्थित है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
चलिए नेक्स्ट है, पंडित कुंजीलाल दुबे राष्ट्रीय विधि एवं विधायी प्रशिक्षण संस्थान ये कहाँ पे है? तो ये भोपाल में स्थित है। दोस्तों ये विधायक नहीं होगा, माफ़ी चाहूँगा, विधायी होगा, विधायी विधायी। तो पंडित कुंजीलाल दुबे राष्ट्रीय विधि एवं विधायी प्रशिक्षण संस्थान कहाँ है? तो यह भोपाल जिले में स्थित है। दोस्तों पंडित कुंजीलाल दुबे जो हैं वो प्रथम विधानसभा अध्यक्ष रहे थे और पंडित कुंजीलाल दुबे जी का जन्म 18 मार्च 1896 को नरसिंहपुर जिले के आम्र गांव में हुआ था, तो ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, क्षेत्रीय विज्ञान केंद्र, technical teachers training institute, police यातायात प्रशिक्षण केंद्र और पुलिस स्वास्थ्य प्रशिक्षण केंद्र, यह सभी भोपाल जिले में स्थित है। ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट है, भोपाल में सन 1960 में बिजली का भारी सामान बनाने का उद्योग स्थापित किया गया। इस कारखाने के निर्माण के लिए ब्रिटेन के एक कारखाने से सहायता ली गई। वर्तमान में यह कारखाना भारत हैवी इलेक्ट्रिकल के नाम से प्रसिद्ध है। दोस्तों भेल कहाँ पे स्थित है? तो यह भे, भेल जो है वो भोपाल में स्थित है और 1960 में इसकी स्थापना की गई थी और किसके सहयोग से? तो ब्रिटेन के सहयोग से, तो ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट है उन्नत सांड प्रजनन केंद्र भदभदा, यह कहाँ है? यह भोपाल ज़िले में स्थित है। चलिए नेक्स्ट है भोपाल ज़िले में एम्स अस्पताल भी स्थापित किया गया है। चलिए नेक्स्ट है मध्य प्रदेश राज्य में अंत्योदय योजना की शुरुआत भोपाल के ईटखेड़ी गांव से स्थित हुई। दोस्तों ईद नहीं होगा, माफ़ी चाहूँगा मैं, ईटखेड़ी गांव से ही इसकी शुरुआत हुई है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, आप नोट कर लीजिएगा। मध्य प्रदेश राज्य में अंत्योदय योजना की शुरुआत कहाँ से हुई? तो वह भोपाल जिले के ईटखेड़ी गांव से शुरू हुई। चलिए नेक्स्ट है राज्य का पहला राज्य का पहला सैलरी जैविक खाद संयंत्र ये कहाँ पे स्थित है? तो यह भी भोपाल ज़िले में स्थित है। चलिए नेक्स्ट है भोपाल में हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी। दोस्तों हिंदी ग्रंथ अकादमी कहाँ पे स्थित है? तो वह भोपाल ज़िले में स्थित है और स्थापना कब हुई? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में, ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए नेक्स्ट है राजकीय मछली महासीर का संरक्षण भोपाल के कैरवा, दोस्तों माफ़ की चाहूँगा ये कैमरा नहीं होगा, कैरवा, भोपाल के कैरवा डैम में किया जा रहा है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, मध्य प्रदेश की राजकीय मछली कौन है? तो महासीर है और महासीर का संरक्षण भोपाल के कैरवा डैम में किया जा रहा है, ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है भोपाल में जेल अनुसंधान एवं प्रशिक्षणशाला भी स्थित है। चलिए नेक्स्ट है भारतीय होटल प्रबंधन संस्थान ये कहाँ है? तो यह भी भोपाल ज़िले में स्थित है। चलिए नेक्स्ट है railway coach factory Nishantpura Bhopal में स्थित है। चलिए नेक्स्ट है वन विहार नेशनल पार्क ये कहाँ पे है? बहुत इंपॉर्टेंट है। वन विहार नेशनल पार्क कहाँ पे है? तो यह भोपाल ज़िले में स्थित है। दोस्तों सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है, आप नोट करते हुए जाइए चलिएगा। जो भी दोस्त नए हैं वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए नेक्स्ट है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान केंद्र इसरो ने अपना दूसरा मास्टर कंट्रोल फैसिलिटी स्थापित की कहाँ पे? तो यह भोपाल में। दोस्तों एमपी का इसरो केंद्र कहाँ पे है? क्वेश्चन ये पूछा जा चुका है, तो वह भोपाल ज़िले में ही स्थित है, ध्यान में रखिएगा इसको, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। चलिए नेक्स्ट है अटल बिहारी वाजपेयी हिंदी यूनिवर्सिटी ये कहाँ स्थित है? तो यह भी भोपाल ज़िले में स्थित है। चलिए नेक्स्ट है राष्ट्रीय न्यायिक एकेडमी उन्नीस सौ चौरानवे में इसकी स्थापना हुई और यह भोपाल ज़िले में स्थापित की गई है। कौन सी? राष्ट्रीय न्यायिक अकेडमी, ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है सन 1960 में सीआईडी मुख्यालय और अनुसंधान की इकाई भोपाल ज़िले में स्थापित की गई है। दोस्तों सीआईडी का मुख्यालय कहाँ पे है? तो वह भोपाल ज़िले में ही स्थित है। चलिए नेक्स्ट है मध्य प्रदेश में सबसे अधिक समाचार पत्र भोपाल ज़िले से ही प्रकाशित होते हैं। दोस्तों ध्यान में रखिएगा, सबसे अधिक समाचार पत्र जो है वो प्रदेश में किस ज़िले से प्रकाशित होते हैं? तो वह भोपाल ज़िले से। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
चलिए नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश का पहला सर्प उद्यान भोपाल ज़िले में स्थित है। दोस्तों प्रदेश का पहला सर्प उद्यान किस ज़िले में स्थित है? तो वह भोपाल ज़िले में स्थित है, ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, high security animal disease laboratory. कौन सी high security animal disease laboratory, ये कहाँ है? तो भोपाल के हताई खेड़ा नामक स्थान पे स्थित है, यानी कि high security animal disease laboratory Bhopal ज़िले में स्थित है। चलिए नेक्स्ट है, स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी कि साई का केंद्र कहाँ है? तो यह गोरेगांव भोपाल में स्थित है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, हसन सिद्दीकी का मकबरा। हसन सिद्दीकी का मकबरा कहाँ है? तो यह भोपाल ज़िले में स्थित है। चलिए नेक्स्ट है, भोपाल ज़िले में शौर्य स्मारक बनाया गया है जिसका उद्घाटन पीएम ने किया था, यानी कि नरेंद्र मोदी जी ने। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट है, भोपाल की कोलार चित्र की सतघड़ी नामक स्थान पर खेल गांव प्रस्तावित है। चलिए नेक्स्ट है, राष्ट्रीय विधि संस्थान भोपाल में स्थित है। चलिए नेक्स्ट है, मध्य प्रदेश संस्कृत अकादमी की स्थापना भोपाल में की गई। कब की गई? तो सन 1985 में की गई थी। दोस्तों ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। मध्य प्रदेश संस्कृत अकादमी की स्थापना कहाँ पे की गई? तो वह भोपाल ज़िले में की गई और 1985 में। चलिए नेक्स्ट है, इस्लाम नगर। दोस्तों इसे अफगान शासक दोस्त मोहम्मद खान ने बसाया था। दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, इंपॉर्टेंट है ये। इस्लाम नगर इसे अफगान शासक दोस्त मोहम्मद खान ने बसाया था। चलिए नेक्स्ट है, ताजुल मस्जिद। दोस्तों यह भारत की सबसे बड़ी मस्जिद है, ये भोपाल में स्थित है और इसमें सर्वाधिक बैठक क्षमता है। इसका निर्माण बहादुर शाह जफर ने करवाया था, ध्यान में रखिएगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत भवन ये कहाँ है? तो यह भोपाल ज़िले में स्थित है। इसकी स्थापना 1982 में हुई थी और इसका वास्तुकार चार्ल्स कोरिया है। दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि भारत भवन मध्य प्रदेश के किस ज़िले में स्थित है, तो वह भोपाल ज़िले में स्थित है और इसकी स्थापना 1982 में हुई थी और इसका वास्तुकार चार्ल्स कोरिया था। दोस्तों चार्ल्स कोरिया ने और किसकी वास्तुकार था? तो इंदिरा गांधी विधानसभा संग्रहालय का भी जो वास्तुकार है वो चार्ल्स कोरिया है। और इंदिरा गांधी विधानसभा संग्रहालय की स्थापना कब हुई? तो 1996 में। चलिए नेक्स्ट है, संजीवनी संस्थान का मुख्यालय कहाँ पे है? ये भी इम्पोर्टेंट है दोस्तों, नोट कर लीजिएगा। संजीवनी संस्थान का मुख्यालय भोपाल ज़िले में स्थित है। चलिए देखते हैं भोपाल ज़िले के संग्रहालय। तो यहाँ पे है दुष्यंत कुमार पांडुलिपि संग्रहालय, प्राकृतिक विज्ञान संग्रहालय, बिरला म्यूजियम, राज्य संग्रहालय, दूरसंचार संग्रहालय और जनजातीय कला संग्रहालय। चलिए नेक्स्ट देखते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे वीडियो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करिएगा। चलिए दोस्तों, मिलते हैं मध्य प्रदेश के नए ज़िले के साथ नेक्स्ट पार्ट में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।